नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं livchat app के बारे में और livchat एक one to one video calling dating application है। आज की वीडियो में हम बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे कि कैसे आप यहाँ पे खुद की agency क्रिएट कर सकते हैं, कैसे मेंबर्स को आप यहाँ पे ऐड करेंगे, उनका वर्किंग कैसे चेक करेंगे, पेमेंट कैश आउट कैसे करेंगे और साथ में हम डिस्कस करेंगे कि यहाँ पे agency क्रिएट करने का सारा प्रोसेस क्या है। तो ये सब कुछ समझने के लिए आप वीडियो के साथ एंड तक जरूर बने रहें और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसको एक लाइक जरूर कर दें। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। अब दोस्त यहाँ पे agency क्रिएट करने का प्रोसेस तो बहुत ज़्यादा सिंपल होता है, लेकिन agency क्रिएट करने से पहले यहाँ का हम पॉलिसी डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए कि यहाँ पे आपका प्रॉफिट क्या है और तब आपका डिसीजन बन सके कि यहाँ पे आपको काम करना भी चाहिए कि नहीं करना चाहिए। दोस्त इस एप्लीकेशन में फीमेल एंकर्स को काम करने के लिए और अर्निंग के तीन तरीके मिल जाते हैं। वो अगर वो फीमेल एंकर्स चाहें तो यहाँ पे रैंडम कॉल्स से, डायरेक्ट कॉल्स से और चैट से, मतलब जो भी मैसेज वगैरह वो करती हैं, तीन तरीके से यहाँ पे अर्निंग कर सकती हैं। ओके दोस्त, और इन तीनों चीज़ों से जो भी उनकी अर्निंग होती है तो उससे उनका टारगेट होता है, मतलब उनको पॉइंट्स मिलते हैं, उससे टारगेट होता है। अब यहाँ पे जो मिनिमम टारगेट होता है फीमेल एंकर्स के लिए वो होता है पंद्रह हज़ार पॉइंट्स का। पंद्रह हज़ार पॉइंट्स अगर वो कर देती हैं तो फिर उनको मिलते हैं उसके ट्वेंटी डॉलर। मतलब अगर आप यहाँ पे कैलकुलेशन करेंगे तो आपको क्लियर कट समझ में आ जाएगा कि सेवन फिफ्टी पॉइंट्स का वैल्यू यहाँ पे वन डॉलर होता है, ठीक है, और ट्वेंटी डॉलर के बाद ही पेमेंट यहाँ से कैश आउट होता है। तो दोस्त ये तो हमने डिस्कस कर लिया फीमेल एंकर्स की अर्निंग। अब हम डिस्कस करते हैं कि इस पे agency का क्या शेयर बनता है। तो दोस्त इसके लिए आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, आपके सामने मैंने एक चार्ट ओपन कर दिया है जहां पे दिखाया गया है कि जीरो डॉलर का अगर आपका काम है तो उस पर कुछ भी नहीं आपको मिलने वाला, लेकिन अब अगर आपका काम दो सौ डॉलर के नीचे नीचे हो रहा है, ठीक है, जीरो और दो सौ डॉलर के बीच बीच में अगर आपका काम हो रहा है तो उस पर आपको पाँच परसेंट का कमीशन मिलेगा। अगर आपका काम दो सौ डॉलर से छह सौ डॉलर के बीच बीच में हो रहा है तो उस पर नौ परसेंट का कमीशन मिलेगा। और अगर आप छह सौ डॉलर से पंद्रह परसेंट के बीच बीच, पंद्रह सौ डॉलर के बीच बीच में कमाते हैं तो फिर उस पर आपको बारह परसेंट का कमीशन मिलेगा। ऐसे ही अगर आप पंद्रह सौ का जो ये बैरियर है उसको क्रॉस कर जाते हैं और तीन हज़ार डॉलर के बीच बीच में आपकी अर्निंग होती है तो फिर आपको इस पर पंद्रह परसेंट का कमीशन मिलेगा और यही चीज़ आगे भी बढ़ते जाएगा। इसमें हाईएस्ट आपको पच्चीस परसेंट तक का कमीशन मिल सकता है। और पेमेंट कैश आउट करने के लिए इस एप्लीकेशन से आपको पेयोनियर का आईडी यूज करना है और इस एप्लीकेशन में होस्ट का पैसा और agency का पैसा दोनों ही agency खुद से कैश आउट करेगी और ये पैसा वीक में एक बार कैश आउट किया जा सकता है, जैसे एवरी मंडे को अप्लाई किया जा सकता है कैश आउट के लिए, और जो पेमेंट है वो वेडनेसडे या थर्सडे तक रिसीव हो जाएगा आपके अकाउंट में। उसके बाद आप फीमेल एंकर्स को पे कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि होस्ट के काम करने का, उनके अर्निंग का और आपका जो यहाँ पे शेयर बनता है वो आपको समझ में आ गया, पेमेंट कैश आउट का भी आपको समझ में आ गया। अब हम डिस्कस करते हैं agency क्रिएट करने का प्रोसेस। तो दोस्त आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करना है, वहां पे आपको Link मिलेगा agency registration process का, उस पर आपने क्लिक करना है। जैसे उस Link पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट्स आपसे पूछी गई हैं, बेसिक डिटेल आपको ऐड करना है। सबसे ऊपर आपको अपना नाम लिख देना है, उसके बाद व्हाट्सअप नंबर आपको लिखना है और व्हाट्सअप नंबर में कंट्री कोड नहीं होना चाहिए। मतलब जैसे हम India में है प्लस नाइन्टी वन हमारा कोड होता है, या पाकिस्तान का जैसे प्लस नाइन्टी टू होता है, तो इस तरीके से आपको कोड नहीं सेलेक्ट करना, सिर्फ अपना व्हाट्सअप नंबर यहाँ पे लिख देना है। ओके, उसके बाद यहाँ पे देखिए जो दूसरा ऑप्शन है मोबाइल नंबर का, यहाँ पे क्लिक करके आप अपना कंट्री कोड सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपका कंट्री है वो। और सेलेक्ट कर देने के बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर लिख देना है। जैसे रैंडमली मैंने एक नंबर लिख दिया हुआ है और लिखने के बाद आपको गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक ओटीपी इस नंबर पे जो आपका नंबर रहेगा उस पे चला जाएगा। वो कोड आपको यहाँ पे वेरीफाई करना है। ओके, एंटर ओटीपी के ऑप्शन पे कोड वेरीफाई करना है और कोड वेरीफाई कर देने के बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड लिखना है। एक बार आपने पासवर्ड लिख देना है, फिर दोबारा वही री एंटर कर देना है और पासवर्ड ऐसा होना चाहिए जो ईजी रहे, आपको याद रहे। उसके बाद यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपके तरफ से रिक्वेस्ट अप्लाई हो जाएगा और आपका एजेंसी भी क्रिएट हो जाएगा। इसके बाद से अब आपको एजेंसी लॉगिन करना है। ओके, तो लॉगिन करने के लिए देखिए यही मोबाइल नंबर आपको चाहिए जो मोबाइल नंबर पे आपने ओटीपी वेरीफाई किया था, और ये पासवर्ड आपने क्या रखा था ये चीज़ तो आपको पता ही होगा। और ये दोनों लेके आपको किस पेज पे लॉगिन करना है तो उस पेज का लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही दे देता हूँ। वो लिंक पे आप क्लिक करेंगे ना तो फिर आपको आगे फिर यही मोबाइल नंबर आपको डालना है जिससे आपने यहाँ पे नंबर वेरीफाई किया और पासवर्ड डाल के आपको लॉगिन कर देना है। अब मैं अब यहाँ पे अपनी एजेंसी भी लॉगिन कर लेता हूँ ताकि आगे का प्रोसेस आपको दिखा सकूँ। तो जैसे आप देख पा रहे हैं कि ये मैंने अपना एजेंसी लॉगिन कर लिया और यहाँ पे क्लियर कट आप ऑप्शन देख रहे होंगे कि click here to invite hostess. ठीक है दोस्त, और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन दिया गया है कि click here to invite sub agents, मतलब आप इस एप्लीकेशन में आगे चाहें तो किसी और मेंबर को भी आप एजेंसी बना सकते हैं। ओके, फिलहाल अगर आप किसी मेंबर को ऐड करना चाहते हैं अपने टीम में, जो भी गर्ल्स हैं आपके पास, तो आपको इस लिंक पे क्लिक करना है। ओके, इस तरीके से, और यही लिंक व्हाट्सअप से आपने उनको सेंड कर देना है और इस लिंक की हेल्प से वो लड़कियां अपना आईडी क्रिएट कर लेंगी। आईडी क्रिएट करने का सारा प्रोसेस मैं आई बटन पर लिंक कर देता हूँ, वो वीडियो देखेंगे तो समझ में आ जाएगा सारा कुछ उनको। ओके, अब यहाँ पे देखिए कैसे सारा कुछ ट्रैक करना, सारा वर्किंग रिकॉर्ड, तो वो मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं कि स्केल चल रहा है जिसमें आपको क्लियर कट लिखा हुआ है कि स्टार्टिंग में फाइव परसेंट कमीशन, जैसे दो सौ डॉलर को आप टच करेंगे तो आपका कमीशन यहाँ पे नाइन परसेंट हो जाएगा। इसका जो हिस्ट्री है वो भी आप यहाँ पे क्लिक करके चेक कर सकते हैं। फिलहाल जैसे हम ये होम के ऑप्शन में अगर आप होस्ट लिस्ट देखना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं। वीकली जो भी सैलरी बना है वो सारा आप इस ऑप्शन में देख सकते हैं और अकाउंट में आके आप पेमेंट का कैश आउट सारा चेक कर सकते हैं। पेमेंट कैश आउट करने के लिए जैसे मैंने आपको बताया था कि पेयोनियर का ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हैं और ईपे का भी यूज़ कर सकते हैं। ओके, और चाहे तो डायरेक्ट बैंक अकाउंट में भी यहाँ पे पेमेंट आप कैश आउट कर सकते हैं, लेकिन बैंक अकाउंट के चार्जेस ज़्यादा होते हैं। ओके, चार्जेस देखिए नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो भी फेस है, अगर आप ईपे से पेमेंट कैश आउट करते हैं तो आपको एक परसेंट पे करना पड़ेगा, पेयोनियर से जीरो परसेंट पे करना पड़ेगा, और अगर आप बैंक ट्रांसफर करते हैं तो आपको पंद्रह डॉलर का ट्रांजेक्शन चार्जेस ही लग जाएगा। ठीक है, तो इसलिए आपको सबसे बेस्ट रहेगा कि अगर आप अपना जो भी पैसा है पेयोनियर से कैश आउट करें। और आपने जो एजेंसी क्रिएट करी है अगर उसका आप डिटेल देखना चाहते हैं तो यहाँ पे जो आपका पर्सनल वाला है ऑप्शन यहाँ पे क्लिक करें, फिर यहाँ पे आपका नेम यहाँ पे आ जाएगा कि किस नाम से आपने एजेंसी अपना क्रिएट किया है, आपका कंट्री, यहाँ पे कंट्री कोड और मोबाइल नंबर जिस नंबर से आपने यहाँ पे एजेंसी क्रिएट किया।
ये आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अगर आप अपना पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके अपना पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं। तो दोस्त मैं उम्मीद करता हूँ कि LivChat एप्लीकेशन पे agency क्रिएट करना और होस्ट को यहाँ पे ऐड करना, पेमेंट का सारा कुछ और वर्किंग का, टारगेट का सब कुछ आपको समझ में आ गया। अगर कोई भी डाउट रहता है तो नीचे कमेंट करके जरूर पूछें, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सअप नंबर भी है, वहाँ पर भी आप मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।